हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप सीखेंगे कि exhaust fan इस टाइप का कैसे लगाते हैं, जो कि इस वीडियो में हम बतलाए हुए हैं कैसे लगाया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास क्रॉम्पटन का exhaust fan है, जो कि 150 mm है। इसको हम ये डब्बे को ओपन करेंगे कि कैसा इसके अंदर fan है। तो आप देख सकते हैं ये हमारे पास ये पूरे अच्छा से पैकिंग किया हुआ आता है। तो आप देख सकते हैं कि ये पूरे पैकिंग से हम बाहर निकाल दिया। ये हमारे पास वारंटी कार्ड है, जो कि ये कितना ईयर्स का इसका वारंटी है ये exhaust fan का। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, इसको हम निकाल देंगे, बहुत ही अच्छा दिखेगा। तो ये हमारे पास छोटा exhaust fan है। तो ये हमारे पास जो स्टिकर है, ये स्टिकर को भी हम निकाल देंगे, क्योंकि ये इसके पीछे का जो साइड है इसको खोलने के लिए ये स्टिकर को निकालना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं हम निकाल दिया और इसका ये ओपन करके भी दिखा रहे हैं कैसे ओपन होता है और कैसे फिटिंग होगा। आपको पूरे फिटिंग करके हम दिखाएंगे कैसे फिटिंग किया जाता है। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे वीडियो हम अपने चैनल पे अपलोड करते रहते हैं। तो आप देख सकते हैं इसको हम इधर bathroom के अंदर फिटिंग करके आपको दिखाएंगे। वहाँ पे एक जगह पे हमारा exhaust fan का जो स्पेस है, यहाँ पे हम फिटिंग करके आपको दिखाने वाले हैं और इसको ऑन करके भी दिखाएंगे, क्योंकि अलग वो साइड में हमारा जो सीलिंग रोज दिख रहा है उसी में हम इसका कनेक्शन करेंगे। तो फर्स्ट इसको हम कैसे फिटिंग करते हैं, आप वीडियो को ध्यान से देखें कि कैसे फिटिंग होगा। वो हमारे पास जो बैक साइड में जो लगा हुआ है वो वुड है, जिसको हम कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम exhaust fan को वहाँ पे रखेंगे और इसको मेजरमेंट करेंगे कि कितना इसको, जो कि बैक साइड का मेजरमेंट किया जाता है और बाहर साइड का मेजरमेंट नहीं होता है, क्योंकि वो बाहर साइड स्क्रू करने के लिए, स्क्रू कसने के लिए होता है। तो आप देख सकते हैं ये हम मार्किंग कर लिया, इसी पे हम फिटिंग करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे पास ग्राइंडर मशीन है, जिससे हम कटिंग करेंगे, जो कि ग्राइंडर मशीन चलाने टाइम बहुत ही सावधानी से चलाया जाता है। तो आप देख सकते हैं इसको बिल्कुल आसानी से हम कटिंग कर देंगे। तो आप वीडियो को ध्यान से देखें। ये अगर हम पूरे नीचे तक कटिंग अगर करते हैं तो ये जो ऊपर का हमारा जो पीवीसी है वो कटने का चांस है। इसके वजह से हम एक किनारे का जो है इसको हेक्सा ब्लेड से हम काट देंगे। अगर हम पूरे नीचे तक मशीन से ही काटते थे तो ये पीवीसी कट जाएगा, इसके वजह से हम इसको हेक्सो ब्लेड से काट देंगे तो बिल्कुल आसानी से कट जाएगा। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरे होल हो गया और यहाँ पे हम exhaust fan को ऐसे बैठा देंगे। अब इसके बाद दोस्तों exhaust fan बैठा दिया, अब इसको हम कनेक्शन भी करेंगे और वायर को जिधर हम सेट करना चाहे उधर से हम सेट कर सकते हैं बाद में। पहले हम इसको अब स्क्रू मारेंगे।
ऑलरेडी हम एक पीवीसी जो ऊपर में है, ये पीवीसी पे एक स्क्रू मार देंगे। और जो कि इसमें हम चार स्क्रू मारने का स्पेस होता है, जो कि हम इसमें चार स्क्रू नहीं मारेंगे क्योंकि ये उतना तो दिक्कत नहीं है, ये अगर चार स्क्रू नहीं मारते हैं तो इसमें हम दो ही स्क्रू मारेंगे, इससे भी दिक्कत नहीं है। और इसका जो ऊपर का ये कवर है इसको भी अच्छे से फिटिंग कर देंगे, देख सकते हैं बहुत ही अच्छा दिखेगा ऐसे। अभी फिटिंग कर दिया, अब इसको हम कनेक्शन भी यहाँ से करेंगे। यहाँ पे साइड में जो सीलिंग रोज है तो इसका सीलिंग रोज में हम कनेक्शन करेंगे। उससे पहले सीलिंग रोज का जो ढक्कन है इसमें ओपन से ऊपर से हम इसको इसका ढक्कन को डाल लेंगे वायर के अंदर। और सीलिंग रोज का जो सेंटर का जो होल है उसके अंदर से वायर निकालेंगे। इसके ऊपर से वायर का कनेक्शन अगर करते हैं तो ढक्कन ये बैठेगा नहीं, इसके वजह से इसके अंदर से हम वायर निकाल कर और अंदर से ही इसका कनेक्शन किया जाता है सीलिंग रोज के अंदर, तभी ये अच्छा से कैप को बैठा सकते हैं, नहीं तो ऊपर से करते हैं तो ये कभी बैठेगा ही नहीं। अभी आप देख सकते हैं ऑलरेडी एक वायर का हम कनेक्शन दे दिए और दूसरा ये हमारा ब्लैक वायर है, इसको भी हम कनेक्शन दे देंगे, क्योंकि इसको हम कनेक्शन दे देंगे ब्लैक वायर को, ये भी बिल्कुल आसानी से जैसे हम ये रेड का कनेक्शन दिए वैसे ही हम ब्लैक का भी कनेक्शन दे देंगे। थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है इसमें डालने में, इसीलिए थोड़ा टाइम लग रहा है। तो आप देख सकते हैं ये भी हम कनेक्शन दे दिए। उसके बाद हम इसके ऊपर कैप लगा देंगे। देख सकते हैं कि कितना मुश्किल से अंदर में वायर हम कनेक्शन दिए, थोड़ा सा टाइम लगता है कनेक्शन देने में। तो आप देख सकते हैं कि ऑलरेडी हम कनेक्शन दे दिए। अब यहाँ पे हमारा बाहर में इसका स्विच है, यहाँ से हम स्विच ऑन करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा exhaust fan ये चालू हो गया है। ये जो कि होता है, जो गर्म हवा होता है या कोई भी स्माइल होता है bathroom के अंदर, उसको बाहर निकालने के लिए होता है exhaust fan हम लगाते हैं। अभी आप देख सकते हैं exhaust fan ऑन हो गया। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।